नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं पेपर टू का एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन थोड़ा टफ बन जाता है इस तरह का जो पूछने का जो इसका तरीका है, तो चलिए देखते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं, वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें। सभी लेक्चर का पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। इसके अलावा शुक्रिया करना चाहेंगे उन साथियों का जिन्होंने जो है मेरी सहायता करी थी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। प्रश्न देखिए क्या है, कहता है कि निर्धनता मानव जीवन के मूलभूत आवश्यकताओं से वंचित रहने का मामला है, समझाइए एवं इसे कम करने के उपाय सुझाइए। अब देखिए इस तरह के प्रश्न में इसी आंसर को नहीं लिखा जा सकता है, लेकिन इससे ये जरूर समझाया जा सकता है कि इसमें क्या लिखना है, तो इसमें आप अपने एफर्ट भी जरूर लगाएं। इसमें कहता है निर्धनता का आशय उस सामाजिक दशा से है जिसमें समाज का एक भाग अपनी न्यूनतम बुनियादी जरूरतों को भी पूरा नहीं कर पाता और इस प्रकार मूलभूत जो आवश्यकता होती है उससे भी वह वंचित रहता है। भारत सहित तीसरी दुनिया के देशों में समाज का एक बड़ा भाग जो है ये न्यूनतम जीवन स्तर से वंचित रहता है। कहता है कि आज विश्व के निर्धनों की कुल संख्या के पांचवें हिस्से से अधिक निर्धन केवल भारत में रहते हैं। यहाँ 26 करोड़ ऐसे लोग रहते हैं जो अपनी मूलभूत ज़रूरतों को भी पूरा नहीं कर पाते। आगे कहता है निर्धनता के स्थान पर तथा समय-समय पर अलग-अलग इसका स्वरूप होता है। उनकी अनेक प्रकार से व्याख्या की गई है। मोटे तौर पर निर्धनता ऐसी दशा तो मानी ही जाती है जिससे सभी व्यक्ति बचना चाहते हैं। प्रायः सभी समाज में निर्धनता की परिभाषा देने के प्रयास किए गए, परंतु इन सब का आधार न्यूनतम या अच्छे जीवन स्तर की कल्पना है। उदाहरण के तौर पर अगर बात करें तो अमेरिका में निर्धनता की धारणा भारत से बिल्कुल ही भिन्न होगी, क्योंकि अमेरिका में नागरिक कहीं अधिक ऊंचे जीवन स्तर पर जो है वो रह रहा है, जी रहा है। निर्धनता की सभी परिभाषाओं में यह प्रयास किया जाता है कि वे समाज के औसत जीवन स्तर के निकट हों और इस कारण ये परिभाषाएं जो हैं समाज में मौजूद विषमताओं को दर्शाती है और उस सीमा का बाध करती है जिस तक कोई समाज उन्हें सहन करने के लिए तैयार है। उदाहरण के लिए भारत में निर्धनता की सामान्यतः स्वीकृति परिभाषा उचित जीवन स्तर की अपेक्षा न्यूनतम जीवन स्तर पर बल देती है।
कहता है यह धारणा इस तथ्य पर आधारित है कि आने वाले कई दशक तक बुनियादी ज़रूरतों की न्यूनतम मात्रा भी उपलब्ध कराना संभव नहीं है। आगे कहता है कि भारत के ग्रामीण क्षेत्र में निर्बल वर्गों की मुख्य आर्थिक समस्याएं खुली बेरोजगारी नहीं बल्कि निम्न उत्पादकता रोजगार है, जबकि शहरी क्षेत्रों में निर्धनता की समस्या ग्राम निर्धनता का उत्प्रवाह है। कह रहा है कि एक चिंतक के शब्दों में निर्धनता निर्धन तथा धनी देशों के लिए विश्व को जो है बदलने का एक आवाहन है ताकि अधिकतम लोगों को पेट भर भोजन नसीब हो सके। इसके साथ ही सिर छुपाने को बेहतर जगह मिल सके, चिकित्सा व शिक्षा की सुविधाएं प्राप्त हो सके, हिंसा से उनका बचाव हो सके तथा अपने समाज के घटनाक्रम में उनकी भी आवाज़ जो है वो सुनाई दे सके या उनकी सुनवाई हो सके। आगे कहता है रेढ़ी, मोची, कागज कतरन बनाने वाले, फेरी वाले, भिखारी आदि शहरी क्षेत्रों के अति निर्धन और जोखिम भरा जीवन वाले वर, जीवन जीने वाले वर्ग हैं, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों के निर्धन या तो भूमिहीन श्रमिक होते हैं या सीमांत कृषक होते हैं। कहता है कि पर्याप्त क्रय शक्ति के अभाव में जो है निर्धनता परिवारों के जीवन का शाश्वत सत्य भूख और भूखमरी होती है। निर्धन बुनियादी साक्षरता तथा कौशल से भी वंचित रह जाते हैं। इस कारण उनके लिए आर्थिक अवसर जो है अत्यंत सीमित रह जाता है। इनके रोजगार भी निश्चित नहीं होते। धनाभाव के कारण कुपोषण, अस्वास्थ्यता, अपंगता, गंभीर बीमारी आदि उनके शरीर को कमजोर बना देती है। इसके अलावा निर्धन जीवन पर्यंत ऋणग्रस्तता में जीने के लिए विवश होते हैं। निर्धन का जीवन नित्य जोखिमों से भरा होता है। नियोक्ताओं से कानून द्वारा निर्धारित अपनी मजदूरी बढ़ाने के बारे में बात नहीं कर पाते और उनका शोषण चलता रहता है। कहता है अधिकांश निर्धन परिवारों को बिजली, स्वच्छ सुरक्षित पेयजल उपलब्ध नहीं होते। निर्धन महिलाओं को मातृत्व काल में भी काम करना पड़ता है, उनका उचित देखभाल नहीं हो पाता। उनके बच्चों के स्वस्थ जन्म लेने और फिर दीर्घ जीवन धारण की संभावनाएं भी काफ़ी कम होती है। इस प्रकार जो है उपरोक्त विश्लेषण से यह स्पष्ट है कि निर्धनता मानव जीवन के मूलभूत आवश्यकताओं से वंचित रहने का एक मामला है और इसे कम करने के लिए कुछ उपाय की बात की जाए तो पहला है जनसंख्या नियंत्रण। कहता है परिवार नियोजन कार्यक्रम एवं छोटे परिवार के लाभ प्रति जागरूकता, महिला शिक्षा पर जोर एवं अन्य उपायों द्वारा जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण कर प्रति व्यक्ति आय को बढ़ाया जा सकता है।
कृषि क्षेत्र की समृद्धि दर को तीव्र करना भी एक इसके लिए कारगर उपाय होगा। कृषि सुधार कार्यक्रम पर जोर देना एवं कृषि के सहायक व्यवसाय, पशुपालन, चर्म उद्योग, डेयरी, मत्स्य पालन आदि का समुचित विकास करना भी आवश्यक है। कुटीर लघु उद्योग को प्रोत्साहन देना, भूमि सुधार कार्यक्रम का सही तरीके से क्रियान्वयन होना चाहिए। सामाजिक आधारिक संरचना को मजबूत एवं विकसित करने से जुड़े कार्यक्रम जैसे भारत निर्माण आदि का सफल क्रियान्वयन होना आवश्यक है। इसमें जो है दो चार आप लेटेस्ट योजनाओं को जरूर जोड़ सकते हैं। इसके अलावा कहता है कि छोटी-छोटी परियोजनाओं पर जोर देने की आवश्यकता है, जैसे आत्मनिर्भर भारत अभी चल रहा है। इसके अलावा देखिए, प्राकृतिक संसाधनों के समुचित उपयोग हेतु उद्यम तथा कौशल विकास, व्यावसायिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण से जुड़ी आधिकारिक संरचना का विस्तार करना चाहिए। समान वितरण, सर्वव्यापी हरित क्रांति एवं प्रगतिशील कर प्रणाली के द्वारा भी इसे दूर किया जा सकता है। पूंजी निर्माण को प्रोत्साहन देने की आवश्यकता है। उत्पादकता में वृद्धि, उपयुक्त वातावरण, प्रगतिशील विचारधारा का प्रसार एवं अंधविश्वास, निरर्थक कर्मकांडों में अपव्यय, दहेज प्रथा आदि को हतोत्साहित करना चाहिए। अगला है सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रम एवं सरकारी रोजगार कार्यक्रमों का ईमानदारी रूप से क्रियान्वयन होना चाहिए। तो ये सारे जो हैं उपायों के द्वारा इससे निर्धनता से बचाया, बचा जा सकता है। इसमें आप अपना एफर्ट ज़रूर लगाएं। जो हाल फिलहाल में जो सरकार ने निर्धनता को दूर करने के लिए जो लेटेस्ट कई सारी योजनाएं चल रही हैं, उनको अगर आप ऐड कर देते हैं तो ये परफेक्ट आंसर बन जाता है। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।